आज गनस समाज़ार हमें इसी और इंगित करता हैं कि हम इश्वर के सेवक मात्र हैं और जो खारी हमें प्रभूने सोंबा हैं उसे हमें पूर्ण इमानदारी से पूरा करना है और जो सेवक अपने खारी में सज़क आउज इमानदार पाएगा प्रभू उसे उजित फ़र देगा तो समाज़ार में दी गई प्रभू की खुशा हमें घिंबिर तदा सज़क बनानी चाहिए उन्होंने हमें अपना बनाया है वे हमें चेदाते हुए बदाते हैं कि हम हमेशा अपनी मुलाहट के प्रदी सज़क एवं खारिरत देखना चाहिए हमें इस सदाईव याद रिखना चाहिए कि हम एशु के घराने के सदस्य हैं हम गस्तिय हैं उनकी कलीसिया का अंग हैं तदा हम अंद भले के लिए आमंद्रद हैं इस वर हमें भले, सज़क, इमानता और वफाधा सेवक पन्ने में मुदद खरे